हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ दो kacche aalu से बने बहुत ही चटपटे और कुरकुरे नाश्ते की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे आप बिना किसी तैयारी के सिर्फ 10 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। चलिए तो बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। आलूओं को छील कर हमने पानी में डाल दिया है, जिससे ये काले ना पड़े। तो अब इन आलूओं को हम ग्रेट करेंगे। तो यहाँ पर एक बाउल में भी हमने पानी ले लिया है। तो इन्हें हम बड़े वाले छेदों की तरफ से ग्रेट करेंगे। तो ये तीन तरह के छेद हैं। तो जो सबसे बड़े वाले छेद हैं ना, उसी से हम इन आलूओं को ग्रेट कर लेते हैं, जिससे आलूओं के जो लच्छे हैं ना, वो थोड़े से मोटे-मोटे और बड़े-बड़े हमें मिलेंगे। तो एक बार हम आपको दिखा भी देते हैं। ये देखिए, तो इस तरह से आलू के मोटे-मोटे लच्छे हमें नाश्ते के लिए चाहिए। तो चलिए पहले दोनों आलूओं को हम ग्रेट कर लेते हैं। और अगर आपका आलू बड़ा हो ना तो एक ही आलू लीजिएगा। तो आलू में बहुत सारा स्टार्च होता है, तो इसे दो से तीन बार अच्छे से आप धुल लीजिए। तो ये देखिए, आलू को हमने धुलकर स्ट्रेनर पर निकाल दिया है, जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। तो चलिए अब नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर एक पैन में हम एक कप से थोड़ा कम थ्री फोर्थ कप पानी डालेंगे। ये देखिए, कप से थोड़ा सा कम पानी हमने लिया है। तो इसे हम डाल देते हैं और इसी में अब हम एक चम्मच तेल डाल देंगे और साथ में नमक डाल देंगे। तो आधी चम्मच यहाँ पर हमने नमक भी डाल दिया है। दोनों चीज़ों को पानी में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो कुकिंग ऑयल आप कोई भी ले सकते हैं, सरसों के तेल को छोड़कर। और अब इसमें ग्रेट किया हुआ आलू भी डाल देते हैं और आलू को एक से डेढ़ मिनट तक हम पका लेंगे। आलू को पूरा नहीं पकाएंगे, बस 30 से 40% तक आलू को हम पकाएंगे। तो ये देखिए, आलू जो है ना हल्का सा ट्रांसपेरेंट सा होने लगा है। तो बस इतना ही इसे हम पकाएंगे, ओवर कुक इसे हम बिल्कुल नहीं करेंगे। तो ये देखिए, हम आपको उठा कर दिखाते हैं। तो ये देखिए, हल्का सा ये ट्रांसपेरेंट सा हो चुका है। तो अब गैस को कर देंगे हम बंद और इसमें डालेंगे चावल का आटा। तो यहाँ पर उसी कप से हमने आधा कप चावल का आटा लिया है, तो इसको भी हम डाल देते हैं। और अब हम गैस को बंद कर देंगे, क्योंकि जो चावल का आटा होता है ना, बहुत तेज़ी से पानी सोख करता है। तो ये देखिए, गैस को हमने बंद कर दिया है। अब आटे को आलू के लच्छों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप चावल को अच्छे से धुलकर पंखे में सुखा के पीस लीजिएगा और उसके बाद स्ट्रेनर से इसे छान लीजिएगा। तो आपका चावल का आटा घर पर ही तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए, दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम थोड़ा ठंडा होने देते हैं।
तो तकरीबन पाँच मिनट हो गए हैं और ये जो डो है हमारा ठंडा हो चुका है। तो एक बड़े बर्तन में इसको हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए, हाथों से इसे मैश करें तो आसानी से मैश भी हो रहा है और अच्छे से ये बाइंड भी हो रहा है। ये देखिए इस तरह से। तो अब इसमें डालेंगे ग्रेट किया हुआ आधा इंच अदरक का टुकड़ा और साथ में कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं। एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे क्योंकि इसमें हम हरी मिर्च का यूज़ नहीं कर रहे हैं। और एक छोटी चम्मच सफ़ेद वाला तिल, आधा छोटी चम्मच जीरा और आधी ही छोटी चम्मच इसमें काली मिर्च पाउडर डालेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से आटे में मिक्स करते हुए इसका एक डो तैयार कर लेंगे। बहुत आसानी से इसका डो बनकर तैयार हो जाएगा। बस आप मेजरमेंट के लिए कोई भी कप या कटोरी सेट ज़रूर करिएगा, उसी से आप पानी और चावल का आटा डालिएगा। तो ये देखिए डो बनकर हमारा तैयार हो गया। और अगर ये डो आपके हाथों में चिपक रहा हो ना तो थोड़ा सा आप तेल लगा लीजिएगा, तो ये डो आपके हाथों में बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। तो ये देखिए नाश्ते का डो बनकर तैयार है। ना ज़्यादा ये सॉफ्ट है और ना ज़्यादा ये सख्त ही है। तो चलिए अब नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो हाथों पर तेल लगाएंगे और नींबू के आकार का मिक्स देंगे। ये देखिए हथेलियों से इसे गोल करते हुए चिकना करेंगे और हल्का सा प्रेस देते हुए इसे टिक्की का शेप दे देंगे और अंगूठे और उंगली से इसे गोल गोल घुमाते हुए इसके किनारों को हम ठीक कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से तो बहुत आसानी से बन जाता है, बिल्कुल भी आपको परेशानी नहीं होगी। तो इसकी जो चौड़ाई है ना वो ज़्यादा हमने नहीं रखी है, थोड़ा सा इन्हें पतला ही रखा है, जिससे जब इन्हें हम फ्राई करेंगे ना तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो ये देखिए इसे हम एक प्लेट में रख लेते हैं और बाकी का जो नाश्ता है वो भी बिल्कुल इसी तरह से बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी कैसी लग रही है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और रेसिपी अच्छी लगे ना तो उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर किया करिए, क्योंकि आपका लाइक हमारे लिए बहुत कीमती है। तो ये देखिए दूसरा नाश्ता भी बनकर तैयार हो गया। तो इसी तरह से सारा नाश्ता बनाकर हमने तैयार कर लिया है। तो चलिए अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो पैन में तेल गरम होने के लिए हमने रख दिया था, गरम तेल में इन्हें हम डाल देंगे। तो एक बार में पैन में जितना नाश्ता आता है ना तो उतना आप डाल दीजिए। तो सारा नाश्ता ही हमने एक बार में ही पैन में डाल दिया है। और गैस की फ्लेम आप मीडियम से हाई ही रखिएगा। और जब एक साइड से इन पर हल्का गोल्डन कलर आ जाएगा तो इन्हें पलट देंगे। तो ये देखिए हल्का सा इस पर कलर आ चुका है और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं, क्योंकि इन्हें हमने kacche aalu aur chawal से बनाया है। तो सारा नाश्ता हम पलट लेते हैं और दूसरी साइड से भी इन्हें एक से डेढ़ मिनट तक मीडियम से हाई फ्लेम पर ही सिकने देंगे। तो पलट कर एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए दूसरी साइड से भी हल्का हल्का सा कलर आने लगा है। तो ये नाश्ता बिल्कुल भी आपस में चिपकता नहीं है और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। तो बस इसी तरह से दो से तीन बार उलट कर पलट करते हुए दोनों साइड से बढ़िया गोल्डन कलर आने तक इस नाश्ते को हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया नाश्ते पे कलर आ चुका है। तो चलिए अब इसे हम निकाल लेते हैं। सिर्फ kacche aalu aur chawal ke aate से ये मज़ेदार सा nashta 10 मिनट में बनकर तैयार हो गया। आप इसे शाम की चाय के साथ भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। ठंडे होने पर भी ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी रहते हैं। तो ये देखिए nashta बनकर हमारा तैयार हो गया। आप इसे हरी धनिया की चटनी या टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। आज इसे हमने टमाटो केचप के साथ सर्व किया है और ये कितने क्रिस्पी हैं, इनकी आवाज़ भी सुनाते हैं। ये देखिए, सुनिए आपने आवाज़, बिल्कुल भी ये ऑयली नहीं होते, ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से उतने ही ज़्यादा ये सॉफ्ट होते हैं। तो कैसी लगी आपको रेसिपी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर भी करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.